हेलो फ्रेंड, मैं Rk एक बार फिर से आपका इस हमारे YouTube channel BSc Bio Wallah में स्वागत है। दोस्तों, पिछले लेक्चर में मैंने एक यूनिट स्टार्ट की थी जिसका नाम था मॉडर्न ट्रेड्स इन टेक्सोनॉमी। क्या था? मॉडर्न ट्रेड्स इन टेक्सोनॉमी, ठीक। अ, क्या नाम था? Modern trends in plant taxonomy, ठीक। प्लांट टेक्सोनॉमी में जिसकी मैंने पहली, अ, टॉपिक पढ़ाई थी जिसका नाम था फेंटिक्स। क्या था? फेंटिक्स। और उस मैंने बताया था कि मैंने जल्दी, अ, इस वीडियो में फेंटिक्स को कवर कर लिया था उसी वीडियो में। और मैंने वहाँ पे बताया था कि अगले लेक्चर में हम लोग क्लैडिस्टिक के बारे में बत-, पढ़ेंगे और इसके बाद हम लोग फेंटिक्स के, अ, बायोमेट्रिक्स के बारे में पढ़ेंगे। तो जो क्लैडिस्टिक था, क्या था? क्लैडिस्टिक था, उसमें बहुत सारी टॉपिक थी, जैसे क्लैडिस्टिक में मो-, अ, मोनोफाइलेटिक था, पॉलीफाइलेटिक था और पैराफाइलेटिक था। इसके साथ साथ कुछ टॉपिक और थी जिसका नाम था प्लेसियोमार्फी। क्या था? प्लेसियोमार्फी। क्या था? प्लेसियोमार्फी, ठीक, प्लेसियोमार्फी था और एपोमार्फी था। ये सब टॉपिक किसमें थी? क्लैडिस्टिक में। तो मैंने, अ, डिसाइड किया था कि फेंटिक्स को उसी लेक्चर में बता दिया था और क्लैडिस्टिक को इसमें बताने की बात की थी। तो आइए क्लैडिस्टिक को स्टार्ट करते हैं और समझते हैं। तो जो क्लैडिस्टिक है, ठीक, क्लैडिस्टिक है या फिर क्लैडिस्टिक, क्लैडिस्टिक को हम लोग फाइटोटेक्सोनॉमी यानी कि फाइटोटेक्सोनॉमी के नाम से भी जानते हैं और फाइटो, अ, सिस्टमेटिक के नाम से भी जानते हैं। क्या क्या नाम से जानते हैं इसके? इसके हम लोग तीन नामों से जानते हैं। तो पहला है आपका फ-, क्लैडिस्टिक, यानी कि क्लैडिस्टिक का मतलब क्या हुआ? क्लैडिस्टिक का मतलब यह हुआ कि क-, क्लैडिस्टिक, क्लैडिस्टिक को हम लोग फाइलोजेनेटिक का नाम से देते, देते हैं, ठीक, यानी कि phylogenetic taxonomy, और इसी को हम लोग phylogenetic systematics का भी नाम देते हैं। अच्छा, अच्छा, आपको टेक्सोनॉमी का मतलब क्या होगा? टेक्सोनॉमी का मतलब ये होता है वर्गीकी। क्या होता है? वर्गीकरण करना। क्या होता है? वर्गीकरण करना। अच्छा, जब आप किसी फैमिली का, किसी ऑर्डर का, किसी का भी जब आप क्लासिफिकेशन करते हैं तो एक शब्द आता है एसपी। क्या आता है? एसपी, ठीक। एसपी के बारे में आप लोग जाने होंगे। तो एसपी का मतलब क्या होता है? तो आप लोग कहेंगे सिस्टमेटिक पोजीशन। क्या होता है? Systematic position. तो वहाँ पे एसपी का मतलब क्या होता है? Systematic position. अच्छा, सिस्टमेटिक, उस सिस्टमेटिक का मतलब क्या होता है? वर्गीकरण। तो वही सिस्टमेटिक यहाँ पे भी है। क्या है? टेक phylogenetic systematic. तो यानी कि क्या हुआ? फाइलोजेनेटिक का क्लासिफिकेशन, यानी कि इस पे हम लोग फा-, phylogenetic taxonomy के बारे में पढ़ते हैं, ठीक। अच्छा, अच्छा, जब आप, जो आपका फाइलोजेनेटिक सिस्टमेटिक पोजीशन है, यानी जो phylogenetic सिस्टमेटिक या फिर phylogenetic taxonomy या फिर क्लैडिस्टिक है, ये किसके बेस पर है? तो यह बेस है इवोल्यूशन के बेस पे। किसके बेस पे? इवोल्यूशन के बेस पे, ठीक, इवोल्यूशन के बेस पे है, ठीक, इवोल्यूशन के बेस पे है। तो इवोल्यूशन के बेस पे है, तो इवोल्यूशन में मैंने आपको दो बातें, दो वर्ड बताया था, एक था ऑन्टोजेनी, एक था फाइलोजेनी। अच्छा, फाइलोजेनी का मतलब क्या होता है? फाइलोजेनी यानी क्या, फाइलोजेनी का मतलब ये होता है किसी भी ऑर्गेनिज्म का, कोई भी ऑर्गेनिज्म हो उसका इवोल्यूशनरी, इवोल्यूशनरी हिस्ट्री होता है, यानी कि इवोल्यूशनरी हिस्ट्री यानी कि उसका विकास कैसे कहाँ से हुआ, इसके बारे में अध्ययन करना क्या कहलाता है? फाइलोजेनी। यानी कि evolutionary history of organism is known as phylogeny, ठीक, यानी कि evolutionary history is known as phylogeny. अच्छा, ये बात हो गई। दूसरी बात मैंने बताया था आंटोजेनी। अच्छा, आंटोजेनी का मतलब क्या होता है? आंटोजेनी का मतलब ये होता है, आंटोजेनी का मतलब ये होता है कोई भी ऑर्गेनिज्म हो, कोई भी ऑर्गेनिज्म हो, उसके जाइगोट से, कहाँ से, उसके जाइगोट से लेके टिल द डेथ, यानी कि डेथ तक के जितने भी अवस्थाएँ, जितने भी स्टेजें होती हैं, जितने भी फेजेज होती हैं, उसके बारे में स्टडी करना, उसके बारे में स्टडी करना क्या कहलाता है? आंटोजेनी। क्या कहलाता है? आंटोजेनी, ठीक। अच्छा, ध्यान दीजिएगा, जो फाइलोजेनी है यानी कि जो क्लैडिस्टिक है, इसका मतलब फाइलोजेनी, ये कहाँ से है? फाइलोजेनी यानी कि सबसे पहले फेंटिक्स मैंने पढ़ा है, जो फेंटिक्स मैंने बताया वो किसके बेस था? मार्फोलॉजिकल के बेस पे था, यानी कि मार्फोलॉजी के बेस पे था। और जो ये क्लैडिस्टिक है ये किसके बेस पे है? तो ये है, अ, सिस्ट-, सिस्टमेटिक बेस पे, यानी कि फाइलोजेनेटिक के बेस पे, यानी कि इवोल्यूशन के बेस पे, ठीक, फाइलोजेनी के बेस पे यानी कि, अ, इवोल्यूशन के बेस पर है, ठीक। अच्छा, उससे पहले आपको बता दें कि जो ये फाइलोजेनेटिक, अ, जो फाइलोजेनी था या, या फिर जिसको हम लोग फाइलोजेनेटिक बोलते हैं, ठीक, अ, फाइलोजेनिक जो क्लासिफिकेशन था, ठीक, वो किसने दिया था? तो फाइलोजेनेटिक क्लासिफिकेशन था वो हचिनसन ने दिया था। किसने दिया था? हचिनसन ने। हचिनसन का मैंने क्लासिफिकेशन भी पढ़ाया था, अगर आप लोग न देखे हो तो प्रीवियस क्लास आप लोग देख, उठा के देख सकते हैं। तो ये मैंने हचिनसन के बारे में बताया था, ठीक। तो हचिनसन ने फाइलोजेनेटिक सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन दिया था। किसने दिया था? हचिनसन ने, ठीक, हचिनसन ने दिया था। अच्छा, उन्होंने बताया कि, कि उसने उस क्लासिफिकेशन में बताया कि कौन से करेक्टर एडवांस है, या फिर आप लोग ऐसे समझिए कौन से करेक्टर पहले आए कौन से बाद में, यानी कि कौन प्रिमिटिव है कौन एडवांस है। तो उसमें मैंने 21-22 लगभग करेक्टर, कितने, लगभग 21-22 20-22 जो भी हो करेक्टर बताया था, आप लोग एक बार जाके वहाँ पे देख लीजिएगा, ठीक। अच्छा, जो क्लेडिस्टिक है उसको जूलॉजी में और बॉटनी में, यानी कि जूलॉजी और बॉटनी में दोनों में पढ़ना होता है। अच्छा, एक बार जूलॉजी के हिसाब से समझते हैं कि क्लेडिस्टिक क्या होता है, फिर बॉटनी के लेवल से हम लोग समझेंगे। ठीक, मान लीजिए दो फिश, दो ऑर्गेनिज्म है, एक है जेली फिश, जेली फिश और दूसरा है क्या है, स्टार फिश। ठीक, क्या है, स्टार फिश। अच्छा, जेली फिश जो होता है क्या होता है, जेली फिश, क्या जेली फिश, जो जेली फिश होते हैं, जेली फिश, ठीक, जेली फिश होता है, ये किसका मेंबर है, तो आप लोग बताएंगे सिलेंट्रेटा का। किसका, सिलेंट्रेटा का मेंबर है। और जो स्टार फिश होता है वो किस फाइलम, किस मेंबर का प्लांट है, तो आप लोग कहेंगे इकाइनोडर्मेटा का। किसका, इकाइनोडर्मेटा का। अब ध्यान दीजिएगा, अब बताइए कि ये जो जेली फिश है और वा-, और ये स्टार फिश, ये दोनों कहाँ पाए जाते हैं, तो आप लोग कहेंगे कि वाटर में, जल में पाए जाते हैं, पानी में पाए जाते हैं। तो एक समानता हुई दोनों में, ये समानता हुई कि ये दोनों कहाँ पाए जाते हैं, जल में। अच्छा, दूसरी बात, आ, जो स्टार फिश होती है और जो ये, आ, जेली फिश होती है, इन दोनों में एक सिमेट्री पाई जाती है। पहले आपको बता दें सिमेट्री कितने टाइप की होती है, तो आप लोग का आंसर आएगा टू टाइप की। तो पहली कौन होती थी, कौन होती है सिमेट्री, पहली होती है रेडियल सिमेट्री। क्या होती है, रेडियल सिमेट्री। और दूसरा होता है बाइलेटरल सिमेट्री। क्या होती है, पहला रेडियल सिमेट्री, दूसरा बाई रेडियल सिमेट्री। ठीक, ये बात हो गई। तो जो रेडियल सिमेट्री होती है वो पोरीफेरा से लेके सिलेंट्रे, पोरीफेरा में, ठीक, इसके अलावा, अ, जो सिमेट्री होती है, हाँ, पोरीफेरा में, सिलेंट्रेटा में और इकाइनोडर्मेटा में, इन तीनों में पाई जाती है, ठीक, और कहीं नहीं पाई जाती। अच्छा, जो प्रोटोजुआ वगैरह होते हैं उसमें एसिमेट्री पाई जाती है, क्योंकि उसका जो आकार होता है वो निश्चित नहीं होता। क्यों? क्योंकि उसमें स्यूडोपोडियम बनता है, क्योंकि स्यूडोपोडियल के बनने के कारण उसका जो, अ, स्ट्रक्चर होता है वो बिगड़ता बनता रहता है। ठीक, वैसे हमारे बॉटनी में हम लोग जब उसको रेडियल सिमेट्री को एक्टिनोमॉर्फिक बोलते हैं और बाइलेटरल को जाइगोमॉर्फिक। ठीक, अच्छा, इसके अलावा आप लोग कार्डेटा है, मोलस्का है, आर्थ्रोपोडा है, एनिलिडा है, एस्केलमंथीज है, ये सभी में क्या होता है, बाइलेटरल सिमेट्री पाई जाती है और हमारे आप में भी बाइलेटरल सिमेट्री ही पाई जाती है। तो ये रही, अ, दो तीन ठो क्या, अ, समानताएं। अच्छा, तीसरी एक और समानता की बात करते हैं, तो ये जेलीफिश थी और स्टारफिश, जेलीफिश और स्टारफिश कहाँ पाई जाती है, तो आप लोग का आंसर होगा कि जो जेलीफिश होती है और स्टारफिश, ये दोनों, ये सभी कहाँ पाई जाती है, वाटर में। अच्छा, वाटर में है तो क्या ये ई इवर्टिब्रेट है कि वर्टिब्रेट है? तो आप लोग का आंसर आएगा कि ये इनवर्टिब्रेट है, ठीक, यानी कि इसमें मेरुरज्जु नहीं पाई जाती है, स्पाइनल कॉर्ड नहीं होता है, ठीक। तो ये सब क्या रही, ये सब समानताएं रही किसके किसके बीच में, जेली फिश और, और आपके इसमें स्टार फिश के। अच्छा, ये तो बात रही, आ, अच्छा उसी प्रकार बॉटनी की बात करते हैं, प्लांट के बारे में बात करते हैं कि प्लांट, प्लांट जैसे तो प्लांट है तो प्लांट में क्या क्या समानताएं पाई जाती हैं। अच्छा, ब्रायोफाइटा मानते हैं तो आप लोग को ब्रायोफाइटा का पता होगा कि ओरिजिन कहाँ से हुई है, तो एल्गी से, ठीक। कोई भी प्लांट हो, ठीक, कोई भी प्लांट हो, अगर वो प्लांट कैसा है, ग्रीन हर्बेसियस है, तो आप लोग ये जान लीजिए कि वो प्लांट कहाँ से उत्पन्न हुआ, ग्रीन एल्गी से। कहाँ से, ग्रीन एल्गी से, ठीक। यानी कि एल्गी से किसकी शुरुआत हुई, एल्गी से क्या आया, तो आप लोग क्या कि एल्गी से क्या आया, ब्रायोफाइटा आया। ब्रायोफाइटा में क्या क्या आता है, लीवरवर्ट, हॉर्नवर्ट, जो मैंने अपने सेकेंड सेमेस्टर में हम लोग पढ़े थे, ठीक, आप लोग पढ़े होंगे, ठीक। उसके बाद टेरिडोफाइटा, टेरिडोफाइटा में क्या आता है, क्लब मास आता है, मॉसेज आते हैं। उसके बाद जिम्नोस्पर्म, फिर एंजियोस्पर्म। अच्छा, आपको बता दें यानी कि जो एल्गी होते हैं, एल्गी से लेके जिम्नोस्पर्म तक, उसके आगे भी जो भी प्लांट होंगे कुछ न कुछ समानता पाई जाती है। जैसे सभी ग्रीन है, सभी प्लांट अगर ग्रीन है तो ये तो ये बात निश्चित हो गई कि उसमें क्लोरोप्लास्ट होगा, ठीक, क्लोरोप्लास्ट होगा तो इससे यह प्रतीत होता है, यह प्रमाणित होता है कि वो फोटोसिंथेसिस की क्रिया जरूर करेंगे। अच्छा, अगर फोटोसिंथेसिस की क्रिया करेंगे तो ऑक्सीजन जरूर निकलेगा, चाहे वो एल्गी हो चाहे वो हायर प्लांट हो, कुछ भी हो, ठीक। और उन सभी में कुछ न कुछ रिजर्व फूड मटेरियल होता है, जैसे स्टार्च होते हैं, ठीक, उसी प्रकार कुछ न कुछ रिजर्व फूड मटेरियल होगा। अच्छा, सेल वाल दोनों में होगी, चाहे वो एल्गी हो चाहे ब्रायोफाइटा चाहे टेरिडोफाइटा चाहे एंजियोस्पर्म। तो ये सब क्या होती है, बहुत सारी समानताएं उसमें होती है, ठीक। अच्छा, आपको पता होगा, और धीरे धीरे कोई भी प्लांट हो, क्योंकि आपको पता है कोई भी प्लांट हो उसकी आप लोग पढ़े होंगे ओरिजिन ऑफ लाइफ, पढ़े होंगे क्या, ओरिजिन ऑफ लाइफ पढ़े होंगे, जिसमें ओपेरिन का नियम था, सिद्धांत था। उन्होंने ये बताया था कि सबसे पहले आज से लगभग कितने, आज से लगभग four point six, four point six billion year ago, ठीक, केवल दो चीज़ें थी कहाँ पे, पृथ्वी पे। पहला क्या था, पहला था प्रिमिटिव ओशियन, क्या था, पहला था प्रिमिटिव ओशियन, दूसरा था रॉकी माउंटेन, क्या था, रॉकी माउंटेन। तो ये दो चीज़ें थी कहाँ पे, पृथ्वी पे। अच्छा, अच्छा ये आपको बता दें कि जो पृथ्वी है वो सूर्य से अलग हुई है, यानी कि जो पृथ्वी थी हमारी वो सूर्य से अलग हुई है। तो दो चीज़ें थी मैंने बताया, आदि श्रृंखला, पर्वत श्रृंखला और आदि सागर। पर्वत श्रृंखला थी और आदि सागर था। उसी आदि सागर से, किससे, उसी आदि सागर से क्या हुआ, उसी आदि सागर से धीरे धीरे वायरस आया, क्या आया? वायरस आया। और उस वायरस से क्या हुआ? उस वायरस से फिर बैक्टीरिया का निर्माण हुआ, फिर बैक्टीरिया से एल्गी हुआ, ठीक, एल्गी आया। अच्छा, उस एल, उस एल्गी से आपका ब्रायोफाइटा, फिर टेरिडोफाइटा, फिर एंजियोस्पर्म, फिर जिम, अ, फिर, अ, सॉरी जिम्नोस्पर्म, फिर एंजियोस्पर्म। तो सबसे पहले ग्रीन प्लांट यानी कि एल्गी आया, तो उसके बाद क्या हुआ, सभी प्लांट आए। तो इससे यह होता है कि जो ये क्लासिफिकेशन है वो किसके बेस पे, फाइलोजेनी इवोल्यूशन के बेस पर है, यानी कि इवोल्यूशनरी हिस्ट्री के आधार पर ये है। अच्छा, आप पढ़े होंगे वान वेयर के बारे में। किसके बारे में? वान वेयर के बारे में। वान वेयर के बारे में अगर आपने पढ़ा होगा तो आप लोग जानते होंगे जो वान वेयर थे ये एम्ब्रियोलॉजिस्ट थे। क्या थे? एम्ब्रियोलॉजिस्ट थे, जिन्होंने मछली के, मछली का एम्ब्रियो, मेढक का एम्ब्रियो, सरीसृप का एम्ब्रियो, पक्षी का एम्ब्रियो और हमारे आप का एम्ब्रियो को स्टार्टिंग स्टेज का निकाला, यानी कि एक, एक आध महीने का जो एम्ब्रियो होता है उसको इन्होंने निकाला और सबको एक तरफ से एक लाइन में रख दिया। अच्छा, अ, उन्होंने जब देखा उनको समझ में नहीं आया कि कौन किसका एम्ब्रियो है, क्योंकि सब में टेल वर्टिब्रा पाई जाती है, यानी कि पूंछ वाली जो होती है वो होती है, ठीक। अच्छा, तो समझ में नहीं पाया कि सभी में टेल वर्टिब्रा है, वो समझ नहीं पाया कि कौन किसका एम्ब्रियो। अच्छा, ये बात हो गई। अच्छा, जब कभी, अ, जो ये बच्चे होते हैं, जब वो एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट में होती है, यानी कि, अ, गर्भ में होते हैं, तो उनमें भी पूंछ पाई जाती है, पूंछ वाली जो है कि, अ, वो पाई जाती है। तो इससे यह प्रमाणित हुआ कि, अ, हमारी आपकी ओरिजिन कहाँ से हुई है, पूंछ वाले, पूंछ वाले जंतुओं से। अच्छा, मछली में भी पूंछ होती है। अच्छा, और सब में नोटोकार्ड होता है। सब में क्या होता है, नोटोकार्ड होता है, यानी कि कुछ कशेरुकाएँ पाई जाती है। हमारे आप में भी कशेरुकाएँ पाई जाती है, ठीक। अच्छा, इसके अलावा सभी में फेरेंजी, फेरेंजियल ग्लिट्स होती है, फेरेंजियल ग्लिट्स पाई जाती है। आपको मालूम हुआ कि मछलियों का जो शोषण होता है वो किसके द्वारा होता है, तो गलफड़ों द्वारा होता है। तो हमारे आपके में भी फेरेंजियल ग्लिट्स होता है। तो इससे यह प्रमाण होता है, प्रमाण मिलता है कि हमारे आपके पूर्वज मछली भी रहे होंगे, मछली जैसा हमारा भी पूर्वज रहा होगा। तो यह फेनेटिक की तुलना में कौन, जो क्लैडिस्टिक है, ये क्लैडिस्टिक जो है ये फेनेटिक की तुलना में काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि जो फेनेटिक्स था उसमें हम लोग खाली मॉर्फोलॉजी के बारे में बात करते थे, देख करके ही बता देते कि इसमें क्या-क्या होगा, ठीक। लेकिन जो ये क्लैडिस्टिक है इसमें हम लोग को, अ, इवोल्यूशन के बारे में पढ़ना होता है, जैव विकास के बारे में पढ़ना है कि कौन किसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई है। यानी कि जो ये क्लासिफिकेशन हुआ है क्लैडिस्टिक के बारे में जो बताया गया, इसमें इवोल्यूशनरी हिस्ट्री, हिस्ट्री के बारे में माइंड में, दिमाग में रख के इसका क्लासिफिकेशन किया गया था, ठीक। चलिए अच्छा आगे बढ़ते हैं, हम लोग समझते हैं कि ये फाइलोजेनेटिक क्या है।
अच्छा, जैसे आप लोग को पता होगा कि जैसे जब कभी-कभी इंसान डीमोटिवेट हो जाते हैं तो वो लोग मोटिवेटेड वीडियो देखते हैं या फिर वो कैसे कहीं ना कहीं से अपने आप को मोटिवेट करते हैं। उसी प्रकार जब हम लोग वीडियो बनाते हैं तो हम लोग ऑलरेडी डीमोटिवेट रहते हैं। जब आपका लाइक, आपका कमेंट, आपके सब्सक्राइब और आपके कमेंट जब मिलते हैं तो हम लोग को एक मोटिवेटिंग होती है कि हाँ, हमारे इस वीडियो से आप लोग पढ़ रहे होंगे और हमको एक तरह से मोटिवेट मिलता है कि आगे वीडियो बनाया जाए। तो आप लोग का लाइक करना, सब्सक्राइब करना ही हमारे लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है। अच्छा, यही टॉपिक अगर आप किसी कोचिंग सेंटर में करते हैं तो आपको इसके लिए फ़ीस पे करनी होती है, लेकिन यहाँ पे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मिल रहा है। तो कोई भी YouTube channel हो, मैं अपनी ही बात नहीं कर रहा, मैं पहली बात अपनी YouTube channel पे टाइम वेस्ट वाला काम नहीं करता कि किसी का टाइम वेस्ट करूँ, ठीक। मैं डायरेक्ट अपने टॉपिक की बात करता हूँ, चाहे जो भी मैं पढ़ाऊँ। तो आप लोग को जो है जो भी हो, आ, तो वो आपको ये कुछ ना कुछ नॉलेज ज़रूर देते हैं। तो आप लोग को शेयर करना तो बनता है कि एक बार शेयर कर दिया करिए, जो भी इसके बारे में पढ़ना चाहता हो तो वो जान ले। चलिए अच्छा स्टार्ट करते हैं अपने टॉपिक को। The branch of taxonomy which deals. अच्छा, एक चीज़ और, अगर आपको कोई डाउट हो, कोई क्वेश्चन हो तो आप हमारे व्हाट्सअप नंबर, ये है हमारा WhatsApp number nine five nine eight nine five nine eight three zero eight zero, ठीक, three zero nine five nine eight three zero eight zero four four पर व्हाट्सएप के थ्रू मैसेज करके आप हमसे जुड़ सकते हैं और अपने डाउट क्वेश्चन को वहाँ पे पूछ सकते हैं। तो the branch of taxonomy which help in the identification, naming and classification of organism on the basis of evolutional in the known is known as cladistic, जो आपको अभी तक मैंने बताया। अच्छा, ये हो गया। अच्छा, आगे चलते हैं हम लोग, अगली बात करते हैं हम लोग किसके बारे में, द क्लैडिस्टिक वर्ड. एक क्लैडिस्टिक वर्ड था को सबसे प्रथम किसने दिया था, विलियम हेनरी ने। किसने दिया था, विलियम हेनरी ने दिया था। किसको, इस वर्ड को। The cladistic is best method for phenotics, sorry phylogenetic analysis, यानी कि जो क्लैडिस्टिक है ये फाइलोजेनेटिक एनालिसिस के लिए बहुत ही अच्छा मेथड है। अच्छा, एंड इन्वॉल्व, और जो है ये इसमें क्या क्या इन्वॉल्व होता है, तो इसमें जो है कि आपका इन्वॉल्व क्या होता है, क्लेडोग्राम। जैसे आपने फेंटिक्स में पढ़ा था फिनोग्राम, वैसे ही वैसे ही इस क्लैडिक्स में, इस क्लैडिक्स में क्या होता है, क्लेडोग्राम होता है, ठीक। तो क्लेडोग्राम फेंटिक्स में क्या होता है, ट्री लाइक स्ट्रक्चर बनता था उसके ग्राम में, लेकिन यहाँ पे क्या होता है, इसमें ब्रांचिंग लाइक स्ट्रक्चर बनती है। अभी हम लोग देखेंगे कि कैसे ब्रांचिंग लाइक स्ट्रक्चर बनती है और उसके बारे में समझेंगे।
The representation cladistics or phylogenetic relationship in the form of branching like diagram is known as cladogram, यानी कि इसमें ब्रांचिंग लाइक स्ट्रक्चर बनती है जिसे हम लोगों क्लेडोग्राम का नाम देते हैं, ठीक। अच्छा, it function as basis for the phylogenetic classification, जो ये होता है ये फाइलोजेनेटिक के क्लासिफिकेशन के बेस पर कार्य करता है, ठीक। अच्छा, क्लासिफिकेशन द, हाँ यहाँ पे lines of cladogram represent clades over the lineage with the denote descent, यानी कि वो पूर्वज और उसके बारे में क्या करता है, uh, क्या करता है, रिप्रेजेंट करता है, ठीक। अभी हम लोग समझेंगे डायग्राम पे। The cladogram of plant evolution is represented as below. जो ये है वो इस प्रकार से इसका क्लेडोग्राम यानी कि दिखाया गया है, किसका, क्लेडोग्राम ऑफ प्लांट इवोल्यूशन का, ठीक। जैसे मैंने बताया था कि जैसे एक एल्गी है, एल्गी क्या है, एंसिस्टर, एंसिस्टर का मतलब क्या होगा, पूर्वज। जैसे हमारे आपके पूर्वज कौन, दादा है, दादी है, मम्मी पापा, मम्मी पापा दादा दादी, पर दादा दादी, तो पापा के दादा दादी, फिर दादा के दादा दादी, तो ये सब क्या उनके पूर्वज हैं। तो क्या हो गया, उस पूर्वज को एंसिस्टर का नाम देते हैं, ठीक। और हम उन सबके क्या है, बच्चे हैं, तो हम लोग को क्या देते हैं, डिसेंडेंट का नाम देते हैं। क्या नाम देते हैं, डिसेंडेंट का, ठीक। तो ये क्या है, मान लीजिए एल्गी, एल्गी है तो एल्गी सबका क्या है, पूर्वज माना गया, ठीक। उसी के बेस पे क्लासिफिकेशन बताया गया, ठीक। तो ये एक सीधी लाइन है, ये सीधी लाइन है कि जो यहाँ पे ब्रायोफाइटा है, सबसे पहले ब्रायोफाइटा दिखाया गया, क्या ब्रायोफाइटा को क्या दिखाया गया है, ब्रायोफाइटा को। तो जो ब्रायोफाइटा है इसमें लीवरवर्ट और हॉर्नवर्ट आते हैं। क्या कहते हैं, लीवरवर्ट, हॉर्नवर्ट और मॉसेस, ये तीन चीज़ आती है इसमें। तो जो ये है तो इसको एक ब्रांचिंग लाइक स्ट्रक्चर दिखाई गई। तो आपको देख रहा कि एक ब्रांच है, इसी पे सारे मतलब ये ब्रांचिंग दिखाई गई है। तो लीवरवर्ट, हॉर्नवर्ट, फिर मॉसेस, ये सब आते हैं किसमें, ये सब आते हैं non vascular cryptogam. Non vascular का मतलब इसमें क्या होता है, इस समय में जाइलम फ्लोएम नहीं पाया जाता है इस क्रिप्टोगैम में, ठीक। ब्रायोफाइट, जिसको हम लोग ब्रायोफाइट का नाम देते हैं, ठीक। उसके बाद फिर आता है क्लब मॉसेस और फर्न, इस सब में क्या होता है, वेस्कुलर, वेस्कुलर होता है, यानी कि इसमें जाइलम फ्लोएम पाया जाता है। उसके बाद उसके बाद जिम्नोस्पर्म, फिर एंजियोस्पर्म। तो ये रहा एक प्रकार का डायग्राम, ठीक। अच्छा, तो क्लेडोग्राम जो बनाया गया था वो वर्टिकल भी हो सकता है और हॉरिजॉन्टल भी हो सकता है। अच्छा, वर्टिकल कैसे होता है, हॉरिजॉन्टल कैसे होता है, ये वर्टिकल का फिगर दिखाया गया है आपको, ठीक, किसका, वर्टिकल का, वर्टिकल का ये फिगर दिखाया गया आपको। तो पहला देखते हैं इस वाले फिगर को हम लोग देखते हैं।
पहले ये एंसिस्टर है, क्या है, एंसेस्टर है। इस एंसेस्टर में क्या हुआ, जैसे ये एंसेस्टर मतलब पूर्वज होता है, इसमें जब हम लोग देखते हैं क्या, इसमें हम लोग को क्लेडोग्राम देखना है, तो इससे एक, एक क्या हुआ, एक वो निकला, जैसे मान लीजिए इसमें ए बी सी तीन एंसेस्टर है, तो ये जो ए और बी है ये दोनों एक जैसी है, सिमिलर है, इसके किसी न किसी करेक्टर क्या होगा, सिमिलर होगा, और इसका क्या होगा, अलग होगा। ये थोड़ा सा क्या है आप लोग देख सकते हैं, जैसे मान लीजिए दादा है, ये हमारे मतलब दादा है तो ये पापा होंगे, ये उनके बच्चे हैं, ठीक। तो जो बच्चे में सिमिलरिटी है वो पापा में नहीं है और वो सिमिलरिटी दादा में नहीं है, तो क्या हुआ, एक तरह सबसे क्या है, अलग है ना। उसी प्रकार इसमें देख लीजिए, इसमें क्या है, इसमें ये मान लीजिए पूर्वज यानी कि एंसेस्टर है, इसमें ये सी अलग है, ये ये दादा हो गए, ठीक, समझिए, समझते हैं फिर से, ये एंसेस्टर हो गए, इस एंसेस्टर से एक हुआ, ठीक, मान लीजिए एक उनके दो लड़के थे दादा के, मान लीजिए आपके फैमिली में अगर आपके पापा होंगे दो भाई होंगे, एक दादा होंगे एक चाचा होंगे, सॉरी एक पापा होंगे चाचा होंगे, चाचा के मान लीजिए कोई भी आ, कोई नहीं है, केवल वो सिंगल है, ठीक, या फिर उनके भी समझ लीजिए उनकी शादी हुई है, उनके कुछ कुछ कोई बच्चे उच्चे नहीं है, और आपके पापा के दो लड़के, आप और आपकी एक सिस्टर, तो आप आपकी सिस्टर का हो सकता है कि आपका एक जैसा हो, बिहेव हो, फेस एक जैसा हो, और आपके चाचा काफ़ी अलग हो, तो इससे होता है कि आपके और आपके पेरेंट, आपके जो पेरेंट के दो मतलब आपके सिस्टर और आप क्या है एक ग्रुप के हुए, आपके चाचा क्या हुए, वो आउट ग्रुप के हुए, वो अलग हुए, ठीक। अच्छा, वर्टिकल वो हो गया, हॉरिजॉन्टल आपको दिखाया जा सकता है, मान लीजिए आपके एंसेस्टर हो गए, ठीक, यहाँ पे ऐसे लगा लीजिएगा, ऐसे एक एंसेस्टर हो गए, तो ए यानी कि कोई है, एक बी है, एक सी है, एक डी है, तो ये दोनों एक ग्रुप के हो गए, ये तीनों कैसे एक ग्रुप के हो गए देखते हैं अभी। जैसे मान लीजिए ये हो गए एंसेस्टर, यहाँ से एक लाइन दिखाई गई है, तो ये और ये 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 तीनों एक ग्रुप के दिख रहे हैं, ठीक, यानी कि इनसे ओरिजिन हो गई है, इससे फिर इससे इनकी ओरिजिन हुई है, ठीक, तो ये ये तीनों एक जैसे हो गए और ये कैसा हो गए, ये अलग हो गए। तो इस प्रकार से हॉरिजॉन्टल क्लेडोग्राम दिखाए जा सकते हैं। अच्छा, एक बार क्लेडोग्राम देख लीजिए, अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पे कांटेक्ट करके हमसे पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हैं, ठीक। अच्छा, इसमें तीन बातें मैंने बताई थी कि हम लोग को, को यहाँ पे तीन चीज़ें पढ़नी है। पहला था मोनोफाइलेटिक, दूसरा था पैराफाइलेटिक और तीसरा था आ, तीसरा था पॉलीफाइलेटिक। दिखा भी देती है आपको लोग को, ये देखिए पॉलीफाइलेटिक, पैराफाइलेटिक और सॉरी मोनोफाइलेटिक, पॉलीफाइलेटिक, पैराफाइलेटिक, ये तीनों के बारे में पढ़ना है। फिर उसके बाद हम लोग प्लेसियोफाइलेटिक के बारे में, प्लेसियोमॉर्फिक के बारे में पढ़ेंगे, फिर एपोमॉर्फिक के बारे में पढ़ेंगे। अच्छा, ये बात हो गई। चलिए चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ।
अच्छा, मोनोफाइलेटिक का मतलब क्या होता है? देखिए मोनोफाइलेटिक का मतलब ये होगा जब एंसिस्टर, क्या होगा, एंसिस्टर, देखिए it made up of an ancestor species and its descent, यानी कि जब एंसिस्टर, एंसिस्टर की जो स्पीसीजें होंगी और मतलब उसके डिसेंट, मतलब, अ, डिसेंडेंट, डिसेंडेंट और एंसिस्टर जब क्या हो, डिफरेंट हो, कैसे हो, डिफरेंट हो एंसिस्टर से, और जो डिसेंट होगा, डिसेंट मतलब औलादें होती है, संतानें होती है, एंसिस्टर मतलब पूर्वज होता है। जब एंसिस्टर से जो ये सब होती हैं, अ, संतानें, ये सब डिफरेंट हो, उसको मोनोफाइलेटिक का नाम देते हैं, ठीक। अच्छा, आगे बढ़ते हैं हम लोग। पॉलीफाइलेटिक, पॉली, सॉरी पैराफाइलेटिक उसके बाद आएगा। It include in common ancestor but all its descent. देखिए इसमें क्या होता है, इसमें दोनों के एंसिस्टर तो एक ही होते हैं, बट क्या होता है, ये एक जैसे होते हैं, ये दूसरा एक जैसा, मतलब ये, अ, मतलब दो तो एक जैसे होते हैं, लेकिन दूसरा क्या होता है, अलग होता है। यानी कि ये एंसिस्टर एक है, लेकिन जो इसका ये डिसेंडेंट है, ये दोनों एक जैसे हैं, एक ग्रुप के हैं, और ये दोनों क्या है, अलग है। तो ये क्या होगा, पैराफाइलेटिक हो गया। आपको दिख रहा है, इसको मैंने दूसरे कलर्स दिखा दिया, तो ये कैसे है, अलग है। पॉलीफाइलेटिक में क्या होता है, ये, अ, जस्ट अपोजिट होता है किसका, पैराफाइलेटिक का, सॉरी मोनोफाइलेटिक का। It does not include in common but include in, uh, descent. And देखिए जो इसका एंसिस्टर होता है वो एक जैसे होते हैं, लेकिन जो बच्चे होते हैं वो अलग-अलग होते हैं, जैसे मोनोफाइलेटिक का था, ठीक। तो आप लोग देख सकते हैं ये दोनों सिमिलर है, लेकिन ये कैसा है, ये अलग है। ये सब क्या है, ये सिमिलर है और ये अलग है। जबकि प-, मोनोफाइलेटिक में क्या था, जो उसका वो था, ये था, ये तीनों। मोनोफाइलेटिक में क्या होता है, जो इसके डिसेंट होते हैं ये सब अलग होते हैं, लेकिन एंसेस्टर क्या होते हैं, एक जैसा होता है, ठीक। तो इसमें यही मेजर डिफरेंसेस होती है। अच्छा, चौथी बात हम लोग करते हैं एपोमॉर्फी के बारे में। तो एपोमॉर्फी क्या होता है और प्लेसियोमॉर्फी क्या होता है, इसके बारे में हम लोग समझते हैं। जैसे मान लीजिए कोई एंसेस्टर है, पूर्वज है, ठीक, उस एंसेस्टर से एक दो, दो लाइनें निकली, तो वो दोनों क्या है, प्लेसियोमॉर्फिक, यानी कि एक जैसे थे, ठीक। और इनसे, इनसे इस, देखिए मान लीजिए, फिर से समझिए आप लोग, बहुत ध्यान से समझिएगा, एक एंसेस्टर है, इनके दो बच्चे हैं, ठीक, ये दो बच्चे हो गए, तो ये दोनों एक जैसे हो गए, और जो इनसे, इस वाले से जो बच्चे उत्पन्न हुए ये कैसे हो गए, ये थोड़ा सा डिफरेंट हो गए। जो इससे, यानी कि जो इससे, जो इससे उत्पन्न हुए, इस एंसिस्टर से जो उत्पन्न हुए दो, वो एक जैसे हैं, और इस से जो निकले वो डिफरेंट है, यानी कि जो डिफरेंट हो गए उसे एपोमॉर्फिक, और जो एक जैसे रह गए उसे प्लेसियोमॉर्फिक बोले। यानी कि जो इनसे डिराइव्ड हुए, इनसे जो डिराइव्ड हुए उसे डिराइव्ड करेक्टर या फिर एडवांस करेक्टर बोले, जो इस एंसिस्टर से डिराइव्ड हुए उसे प्लेसियोमॉर्फी बोले। बहुत केयरफुल आप लोग समझ लीजिएगा।
तो ये बात हो गई। देखिए एनी करेक्टर, कोई भी करेक्टर हो present in descendant but not present in ancestor. मान लीजिए कोई भी करेक्टर हो पूर्वज में, अगर वो ठीक संतान में उत्पन्न नहीं हो रही है, उसे हम लोग कहते हैं एपोमार्फिक, ठीक, उसे हम लोग कहते हैं एपोमार्फिक। जैसे मान लीजिए ये सभी के एंसिस्टर है, इनके भी है, इनके भी है, लेकिन इसके जो एंसिस्टर हैं, इसके, इसके जो एंसिस्टर एपोमार्फिक के जो एंसिस्टर है, पूर्वज है, उनसे इनका करेक्टर बिल्कुल डिफरेंट है, यानी कि ये इससे डिराइव्ड हुए थे, प्लेसियोमॉर्फिक से, इसलिए इनका करेक्टर क्या हुआ, आ, अलग हो गया, तो इसको कहते हैं एपोमार्फिक। अच्छा, आगे बढ़ते हैं हम लोग, उसी को हम लोग एपोमार्फिक एडवांस करेक्टर और इस फेनामिनान को हम लोग एपोमार्फी का नाम देते हैं। तो apomorphic character is also known as derived character, और इसी को हम लोग डिराइव्ड करेक्टर बोलते हैं because it developed due to changes of descent, यानी कि ये डिसेंट यानी कि जो इनके माता पिता थे, यानी कि जो वो प्लेसियोमार्फिक वो वाला था, ये वाला ऊपर वाला एपोमार्फिक, ये इनसे क्या वो उत्पन्न हुआ था ना, क्योंकि इसके जो इंसिस्टर थे वही चेंज हो गए हैं, तो वही बात बताई गई है। Apomorphic are two type, apomorphic दो प्रकार की होती है, पहला है ऑटो एपोमार्फिक, दूसरा आता है सिन एपोमार्फिक। तो ऑटो एपोमार्फिक के बारे में समझते हैं। देखिए, when apomorphy is restricted to a to a single species are called automorphic, यानी कि जब ऑटोमार्फिक क्या होता है, जब एक सिंगल करेक्टर की बात की जाए तो उसे ऑटोमार्फिक कहते हैं। और सिन, सिन एपोमार्फी में क्या होता है, जब मोर देन टू यानी कि दो या दो से अधिक स्पीसीज की करेक्टर की बात की जाए, ठीक। अच्छा, फिर उसके बाद आता है plesiomorphic character. If the character present in the ancestor, जब करेक्टर क्या हो, जब करेक्टर, जो करेक्टर एंसिस्टर में हो और जो करेक्टर डिसेंट हो, यानी कि जैसा करेक्टर आपका हो वैसे करेक्टर आपके मतलब आपके संतान का, यानी कि जैसा करेक्टर आपका आपके फादर का हो सेम करेक्टर आपका हो, उसे क्या कहते हैं, उसे हम लोग कहते हैं प्लेसियोमार्फिक। यानी कि जो भी सिमिलरिटी आप में हो वही सिमिलरिटी आपके फादर में हो, ठीक, जैसे आप हो वैसे आपके फादर, उसे कहते हैं हम लोग प्लेसियोमार्फिक, ठीक। If the character present in the ancestor as well as descent, यानी कि औलाद और संतान, सॉरी, जब पूर्वज और संतान दोनों में एक जैसे करेक्टर पाए जाए उसे प्लेसियोमार्फिक बोलती हैं, ठीक। ओ आर प्रिमिटिव करेक्टर, इसे हम लोग प्रिमिटिव करेक्टर या फिर एंसेस्ट्रल करेक्टर का नाम देते हैं, और इस फिनोमिनान को हम लोग प्लेसियोमार्फी या प्लेसियोमार्फिक कहते हैं, ठीक। अच्छा, होमोप्लासी क्या होता है, ये अलग एक टॉपिक है, इसमें नहीं दिया गया था लेकिन आप लोगों को बता दिया जा रहा है। समझते हैं प्लेसियोमार्फिक क्या होता है। बस इतनी सी टॉपिक थी।
When character are not present in their ancestor but present in descent are called as homoplasy. यानी कि जब कोई करेक्टर, कोई करेक्टर आपके एंसेस्टर में ना प्रेजेंट हो, ठीक, जबकि वो आपके डिसेंट में प्रेजेंट हो, मतलब एक नया करेक्टर उत्पन्न हो जाए, इवोल्यूशन हो, सॉरी म्यूटेशन हो जाए आपके किसमें, आपके, अ, वंशज में, आपके जो है कि एंसेस्टर में, सॉरी, अ, उसमें आपके डिसेंडेंट में, तो उसको हम लोग कहते हैं होमोप्लासी। यानी कि कुछ करेक्टर ऐसे हैं जो आपके पूर्वज में नहीं है बल्कि आप में दिखाई पड़ रहे हैं, उसको हम लोग होमोप्लासी का नाम देते हैं। यानी कि when character are not present in their ancestor, जब कोई करेक्टर आपके पूर्वज में प्रेजेंट ना हो जबकि आपके एंसेस्टर में क्या हो, प्रेजेंट हो, उसको हम लोग कहते हैं homoplasy. It is advance और एपोमार्फिक करेक्टर, इसे हम लोग एडवांस और एपोमार्फिक करेक्टर का नाम भी देते हैं। And formed as a result convergent evolution, जो क्या है, एक अच्छा रिजल्ट है कन्वर्जेंट इवोल्यूशन का। तो आप लोग ग्राम से टेली, अ, उसके फिगर से ही देख सकते हैं, ठीक, कि जो ये इसका एंसेस्टर है और इसका ये पूर्वज है, इन सभी में क्या हुआ, इन सभी में कोई कैरेक्टर नहीं दिखाई पड़ा, लेकिन जो इनके डिराइव्ड एंसेस्टर थे उसमें उनका एक कैरेक्टर अलग कैरेक्टर दिखाई पड़ा, तो इसको क्या बोलते हैं हम, होमोप्लासी। इस प्रकार से आपका ये क्लैडिस्टिक टॉपिक कंप्लीट होता है। अगले वीडियो हम लोग क्या बायोमेट्रिक्स के बारे में पढ़ेंगे। तब तक अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर से लाइक करके सब्सक्राइब करके जाइएगा, क्योंकि आपकी एक लाइक, आपका एक सब्सक्राइब, आपका शेयर ही हमें मोटिवेट करता है किसके लिए, आगे की वीडियो बनाने के लिए, ठीक। अगर कोई डाउट क्वेश्चन हो आप हमारे व्हाट्सअप नंबर आपको दे ही दिया था, आप वहाँ से हमसे व्हाट्सअप के थ्रू कांटेक्ट कर सकते हैं। और पीडीएफ के लिए आप हमसे टेलीग्राम पे जुड़ करके या फिर व्हाट्सअप पे मैसेज करके टेलीग्राम से जुड़ जाइए। वहाँ पे जैसे ही वीडियो क्लास अपलोड होगी वहाँ पे इसका, अ, पीडीएफ अपलोड कर दिया जाएगा, ठीक है। Thank you to all of you, मिलते हैं अगले लेक्चर में।